Students, today we will discuss our next topic dispersion. आपने देखा होगा जब कभी लाइट कंपैक्ट डिस्क या प्रिज्म पे पड़ती है, सीडी या प्रिज्म पे पड़ती है तो क्या होता है, हम देखते हैं कि जो लाइट जो है वो स्प्लिट हो जाती है कई कलर्स में, कई कलर्स में लाइट डिवाइड हो जाती है। इसी प्रोसेस को ही बोलते हैं डिस्पर्शन, यानी कि वाइट लाइट जो है जब काफ़ी कलर्स में स्प्लिट हो जाए तो ऐसे प्रोसेस को डिस्पर्शन बोलेंगे। ये जो कलेक्शन होगी, बैंड होगा सेवन कलर्स का जो प्रोड्यूस होगा, इसी को बोलेंगे स्पेक्ट्रम। स्पेक्ट्रम फॉर्म कब होगा फिर? जब वाइट लाइट किसी प्रिज्म या सीडी से पास करेगी। एक रेनबो भी इसी की एग्जाम्पल है, क्योंकि तब भी सेवन कलर्स हो जाते हैं, ये भी एक स्पेक्ट्रम की एग्जाम्पल्स है। जो वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं स्काई में, वो सनरेज को स्प्लिट कर देते हैं, ब्रेक डाउन कर देते हैं और एक स्पेक्ट्रम बन जाता है जिसे हम रेनबो बोलते हैं। जो सेवन कलर्स होते हैं वो विबग्योर को रिप्रेजेंट करते हैं, violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. तो ये शॉर्ट फॉर्म विबग्योर याद कर सकते हो आप, सेवन कलर्स ही आपको पता लग जाएंगे इससे। ये देख सकते हो आप, जब प्रिज्म पे लाइट पड़ेगी तो ये सेवन कलर्स में स्प्लिट हो जाएगी। इसी प्रोसेस को बोलते हैं डिस्पर्शन, और ये कलेक्शन जो सेवन कलर्स की होगी इसको बोलेंगे स्पेक्ट्रम।